दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, मैं खड़ा हुआ हूं आज अभी kia seltos के पास और इसकी क्या क्या खूबियां हैं, कितने प्राइस में मिलती है, कितना माइलेज देगी, सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। सबसे पहले जो फ्रंट में नज़र जाती है वो इसके जो स्टाइलिश हेडलैम्प्स हैं। जी हाँ दोस्तों, और ये जो टर्न इंडिकेटर है ये भी बिल्कुल ही अलग डिज़ाइन के दिए गए हैं और नीचे फॉग लैम्प भी इस तरह के अभी इंडिया में किसी गाड़ी में इस तरह के फॉग लैम्प, इस तरह के इंडिकेटर्स और इस तरह के हेडलैम्प्स नहीं देखने को मिलते हैं। अगर बात करें इस क्रोम फिनिश की तो इसमें भी एक बड़ा अच्छा एक टेक्सचर वाला पैटर्न दिया गया है जो कि बहुत ही प्यारा लगता है। और फ्रंट की जो ग्रिल है वो टाइगर नोज ग्रिल किया इसको बोलती है दोस्तों। और इसके जो व्हील आप देखेंगे तो 17 इंच के ये व्हील दिए गए हैं जो डायमंड कट अलॉय है, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन लग रहा है। और जो रेड एक्सेंट आपको दिखाई दे रहा होगा ये भी एकदम यूनिक दिखाई देता है गाड़ी के अंदर। और मड फ्लैप के ऊपर आपको दिखती है क्लैडिंग बड़ी सी जो कि स्पोर्टी लुक गाड़ी की बनाए रखती है। चलते हैं आगे की तरफ तो आपको यहाँ पे ORVM में टर्न इंडिकेटर मिल जाएंगे जो कि LED है। और जो हमारे डोर हैंडल्स हैं दोस्तों वो भी क्रोम फिनिश के साथ आते हैं। नीचे जो ये आप एक देखेंगे यहाँ पे भी इन्होंने एक अलग सा टचमेंट दिया है, पहले ब्लैक है फिर रेड है और फिर नीचे ब्लैक दिया है, जो कि अगर आप रियल में गाड़ी को देखते हैं तो बहुत अच्छा फील कराती है। और ये इसका ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा खासा इस गाड़ी में ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है आप लोगों को। दोस्तों पूरी लुक अगर गाड़ी की देखते हैं तो एक अच्छी लुक इसमें फील होती है। ये देखिए ये LED turn indicator इसमें ORVM में दिए गए हैं। चलते हैं गाड़ी के पीछे की तरफ, गाड़ी के अंदर से भी दिखाऊंगा और बहुत सारी खूबियां जो है अंदर गाड़ी में दी गई हैं। और पहले ये रूफ रेल जो कि एल्यूमिनियम फिनिश के साथ आती हैं और यहाँ पे अच्छी जो है एक स्पोर्टी लुक देती हैं। शार्क फिन एंटीना आप लोगों को मिल जाता है और पीछे की जो टेल लैंप्स हैं वो भी पूरी कंप्लीट LED मिलती है इसमें। आप देख पा रहे होंगे जो स्टॉप लैंप है वो कैसे काम करते हैं। और दोस्तों पीछे से देख पा रहे होंगे इसकी गाड़ी की लुक, जो छत पे शार्क फिन एंटीना और ये आपके रूफ रेल्स जो हैं काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। पीछे आपको वाइपर मिल जाता है, किया की बेजिंग है। और ये इसका बूट स्पेस 433 लीटर का दोस्तों इस गाड़ी में आपको बूट स्पेस मिलता है। अंदर आपको एक स्टील व्हील मिलेगा जो 17 इंच का है और बिल्कुल भी लोअर लिप नहीं है इस गाड़ी के अंदर। जो आप सामान है वो डायरेक्ट रख सकते हैं, बिल्कुल एकदम फ्लैट सरफेस एरिया मिलता है यहाँ से। ये देखिए कोई गहराई नहीं मिलेगी आपको यहाँ पे। और जो साथ ही साथ है अंदर की साइड में आपको दिखा दूँ तो जो वूफर है वो लगा हुआ है इधर, यहाँ आप देख पाएंगे तो ये वूफर सिस्टम जो लगा हुआ है गाड़ी का बोस का है जो। और अंदर ही डिग्गी के अंदर ही आपको एक लाइट भी मिलती है जो कि बड़ी काम आती है अंधेरों में खासकर।
और यहाँ पे मिल जाता है आपको एक 360 डिग्री वाला जो कैमरा बताती है किया, वो यहाँ पे कैमरा मिल जाएगा आप लोगों को। ये देखिए, बहुत अच्छा व्यूइंग एंगल आता है इसे। और चलते हैं फटाफट से गाड़ी की पीछे वाली सीट पे, देखते हैं कितनी जगह, कितना स्पेस मिलता है। दोस्तों पीछे की सीट पे भी बताया जाता है काफ़ी स्पेस है, बैठने के बाद समझ आएगा कि कितनी जगह मिलती है गाड़ी के अंदर। तो चलिए फटाफट से बैठते हैं। और हाँ दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे पूरे मेरे घुटने बचे हुए हैं, अभी काफ़ी जगह है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये स्पीकर्स मिलते हैं बोस के, और काफ़ी अच्छा म्यूजिक सिस्टम है इस गाड़ी में। और जो ये सीट में आप फाइल होल्डर देख सकते हैं, और पीछे हार्ड वाला जो है मटेरियल प्लास्टिक टाइप का मिलता है पीछे की सीटों पे। अगर स्पेस की बात करें, पीछे की सीट पे आराम से 3 लोग बैठ सकते हैं। और साथ में दिया गया है ये आर्म रेस्ट, जिसमें आपको 2 कप होल्डर भी मिल जाते हैं। आप यहाँ पे अपना ग्लास वगैरह आराम से रख सकते हैं। और दोस्तों जो गाड़ी के अंदर है पीछे 3 लोगों के लिए ही आपके हेड रेस्ट दिए गए हैं। ये देखिए, मेरा हेडरूम काफ़ी है और घुटने भी काफ़ी बचे हुए हैं, अभी जगह की प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी के अंदर। और यहाँ पे आपको एयर प्योरीफायर साथ में मिलता है, जो कि आपकी गाड़ी की हवा को बिल्कुल शुद्ध बनाता है। एसी वेंट्स दिए गए हैं और नीचे यूएसबी का एक चार्जिंग स्लॉट भी मिल जाता है पीछे वाले पैसेंजर की। काफ़ी सुविधाएँ दी गई हैं पीछे वाली सीट के लिए। इतनी सारी फैसिलिटीज़ हर गाड़ी में आपको एक्चुअली देखने के लिए नहीं मिलेंगी दोस्तों। और यहाँ पर भी आप देखेंगे तो ये जो साइड कर्टन है जो आपकी प्राइवेसी को मेंटेन करता है, ये भी पीछे वाली सीट पे दिए गए हैं दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों गाड़ी की आगे की सीट की तरफ और देखते हैं जो ड्राइवर्स के लिए क्या क्या फीचर दिए गए हैं या फ्रंट में क्या क्या फीचर आपको इस गाड़ी में मिल जाया करेंगे। और ये जो आप मॉडल देख पा रहे हैं दोस्तों, ये टॉप मॉडल है जीटी लाइन का। दरअसल दो लाइन चलेंगी इसमें, एक टेक लाइन होगी इसकी seltos की और एक जीटी लाइन। जीटी लाइन में सिर्फ पेट्रोल इंजन आपको मिलेगा और वो 1400 सीसी का टर्बोचार्ज इंजन होगा, जो कि 115 bhp की पावर जनरेट करेगा। जो फ्रंट सीट है दोस्तों वो आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं, आगे पीछे ऊपर नीचे। यहाँ से आप देख पा रहे होंगे, यहाँ से आप इसे आगे पीछे कर सकते हैं इन सीटों को, जो कि काफ़ी अच्छा एक फीचर होता है। टॉप नॉच गाड़ियों में ही ये सुविधा आपको मिलती होगी। गाड़ी में बैठते ही सबसे पहले स्टीयरिंग पे निगाह जाती है और जो इसका एकदम भरा भरा सा आपको सेंट्रल जो आपका इंटीरियर लगता है उसमें बहुत सारे फीचर हैं। लेदर रैप आपको स्टीयरिंग कवर मिल जाएगा ऑलरेडी, और किया की बैजिंग के साथ काफ़ी स्पोर्टी लुक गाड़ी का यहाँ से दिखाई दे रहा है। ये देखिए, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा गाड़ी के अंदर कि not in vehicle, मतलब चाबी अभी गाड़ी के अंदर नहीं है। और यहाँ पे हेडअप डिस्प्ले है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे गाड़ी के अंदर आपको जीरो भी दिखाई दे रहा है। मैं फिर से दिखाऊंगा। और जो भी हम जब गाड़ी चलाते हैं तो आधे जो हमारी सूचनाएं हैं इस हेडअप डिस्प्ले पे भी शो होती रहती हैं।
बात करें अगर दोस्तों, यहाँ पे आपको वाइपर वगैरह के और पीछे वाले जो स्विचेस मिल जाते हैं। इधर हेडलाइट को एडजस्ट वगैरह करने के आपको स्विचेस मिलेंगे। यहाँ पे क्रूज़ कंट्रोल के आपको कंट्रोल मिल जाते हैं और लेफ्ट साइड में आप अपने जो म्यूजिक सिस्टम है, इंफोटेनमेंट सिस्टम है, उसको कंट्रोल कर सकते हैं दोस्तों। बात करें अगर सेंट्रल आर्म रेस्ट की तो ये काफ़ी अच्छा है। इसके अंदर आप काफ़ी सारा सामान भी रख सकते हैं और जो इस पे लेदर का जो कवर चढ़ाया गया है उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी लगी मुझे दोस्तों पर्सनली। और हैंड ब्रेक के पास में ही आपको दो ग्लास होल्डर मिल जाते हैं। 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ये गाड़ी आती है और रिवर्स गियर के लिए अलग से स्विच दिया गया है। और ये जो खास बटन आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये स्विच मिलते हैं आपको वेंटिलेटेड सीटों के लिए, जिसमें से हल्का सा वेंटिलेशन आपकी सीटों में सुराख दिए गए होते हैं और वहाँ से आपकी कमर वगैरह पे पसीना नहीं आता। यहाँ से आप एयर फ्लो एडजस्ट कर सकते हैं कि कितनी हवा आपकी कमर को और आपकी बैक को चाहिए। ये पार्किंग वाला स्विच हो गया दोस्तों और यहाँ पे आपको और 2-4 स्विचेस दिए गए हैं। अगर सेंट्रल इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 360 डिग्री कैमरा बहुत अच्छे से वर्क करता है और टच रेस्पॉन्स इसका बहुत अच्छा है। लेकिन जो मुझे सबसे प्यारी बात इस गाड़ी के जो इंफोटेनमेंट सिस्टम की लगी, पूरा का पूरा टेकोमीटर और इंफोटेनमेंट सिस्टम इस पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर एक ही यूनिट में फिट किया गया है, जो कि बहुत ही अच्छी प्रीमियम गाड़ी को लुक देता है। और इधर आपको बोस के स्पीकर मिल जाते हैं और बड़ा एसी वेंट है काफ़ी इधर अगर आप देखेंगे तो। और ये जो स्पीकर्स के ऊपर जो जाली लगी है ये भी बहुत अच्छी प्रीमियम क्वालिटी की आपको दी जाती है। और जो इसके पेडल्स हैं दोस्तों, सबसे अच्छे तो मुझे ये लगे गाड़ी के अंदर। जो डेड पेडल है वो भी काफ़ी बड़ा दिया गया है, जो आप आराम से पैर रख सकते हैं। और जो ये आपको एल्यूमिनियम और रबड़ की जो फिनिश दी गई है ना पेडल्स के अंदर, ये एकदम स्पोर्टी गाड़ी जैसे मस्टैंग वगैरह में मिलते हैं उस तरह के यहाँ पे दिखाए गए हैं। और जो रबड़ इसके अंदर दी गई है उससे आपका पैर इस पर से स्लिप भी नहीं होता है। बहुत अच्छा टच मुझे गाड़ी का ये लगा। आपको कैसा लगा वो भी आप कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। ये डे नाइट IRVM है इसका, जो अपने आप ही एडजस्ट हो जाता है, आपको इसमें कोई छेड़खानी करने की ज़रूरत नहीं। और हाँ दोस्तों, सबसे मज़ेदार जो चीज़ है सनरूफ, बहुत लोगों को पसंद आता है सनरूफ। और यहाँ से वन टच से आप इसको ओपन कर सकते हैं। पर्सनली मैं इतना लाइक नहीं करता हूँ सनरूफ को, आपको कितना पसंद है वो ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में जाके बताइए। आप अगर गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आपको सनरूफ वाली चाहिए या नहीं चाहिए, वो चीज़ आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये गाड़ी आपको मिल जाती है 16 लाख रुपए में टॉप मॉडल, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और ये GT line का है, सिर्फ पेट्रोल में मिलेगी। अगर टेक लाइन खरीदेंगे तो उसमें आपको डीजल इंजन की भी सुविधाएं मिल जाती हैं। ये LED light दी गई है अंदर, देख पा रहे होंगे आप गाड़ी के। ग्लव बॉक्स में आपको थोड़ी सी जगह मिलती है, बिल्कुल ही थोड़ी सी जगह दी गई है, ऐसा बड़ा ग्लव बॉक्स नहीं है। और नीचे इसमें आपको यहाँ पे AC को कंट्रोल, जो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है उसको कंट्रोल करने के स्विचेस दिए गए हैं। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ दोस्तों, इस गाड़ी का जो स्टीयरिंग व्हील है वो आप ऊपर नीचे आगे पीछे टेलीस्कोपिक और ऊपर नीचे भी कैसे भी एडजस्ट कर सकते हैं, जो काफ़ी अच्छा फीचर लगा दोस्तों मुझे।
दोस्तों 30,000 से ज़्यादा यूनिट अभी तक बुक हो चुके हैं, सितंबर में डिलीवरी स्टार्ट हो जाएगी। और कुछ खूबियां बताता हूं आपको इस गाड़ी की। जो ए पिलर है वो काफ़ी थिन दिया गया है, जिससे आपको व्यूइंग एंगल की कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और जो डैशबोर्ड का प्लास्टिक मटेरियल है वो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे नीचे सॉफ्ट टच दिया गया है और डुअल टोन में दिया गया है, नीचे आपको वाइट मिलता है। और ये पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर, जो मैं पहले ही कह चुका हूँ, काफ़ी अच्छा इंटीरियर इस गाड़ी का दिखाई देता है। आप बताइएगा आपको इसका जो इंटीरियर है गाड़ी का कैसा लग रहा है। ये अपनी अपनी पर्सनल चॉइस हो सकती है, आपको हो सकता है पसंद आए, हो सकता है ना पसंद आए। मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लगा है ये, लेकिन सबकी राय जो है दोस्तों डिफर कर सकती है। और हाँ दोस्तों, ये जो वेंटिलेटेड सीट्स हैं, अगर कोई भाई गाड़ी खरीद रहा है प्लीज़ इस पे सीट कवर ना चढ़वा लेना, अंदर इसके वेंटिलेशन के लिए होता है। कई लोग क्या होते हैं, गाड़ी लेके सबसे पहले सीट कवर चढ़वाने पहुंच जाते हैं। और हाँ दोस्तों, मैं आपको कुछ चीज़ बताना भूल गया जो इस गाड़ी के अंदर, ये तो पुश स्टार्ट स्टॉप बटन है, लेकिन इस गाड़ी में आपको वायरलेस चार्जर भी मिलता है जो कि यहाँ पे है। और नीचे आप USB का आप 120 वाट का चार्जिंग स्लॉट यहाँ पे लगा सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा फीचर मुझे इस गाड़ी में लगा। हर गाड़ी के अंदर ये होना चाहिए, एक वायरलेस फ़ोन को चार्ज करने का और एक क्विक चार्ज वाला जो USB port है वो ज़रूर देना चाहिए गाड़ी के अंदर। यहाँ पे कुछ और बटन्स भी दिए गए हैं दोस्तों, आप अपनी हेडलाइट यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, कितनी बीम पड़ रही है कितनी नहीं, ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह सब चीज़ इधर यहाँ पे दी गई है ड्राइवर के साइड में। और काफ़ी फीचर लोडेड गाड़ी है दोस्तों ये, पर्सनली देख के लगता है कि देख रहे हैं आप बॉस का जो ये साइन दिया गया है, कितने प्यारी फिनिश है यार। दोस्तों जो टॉप नॉच मॉडल है, ये वाला मॉडल 16 लाख का आता है और बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। मैं कई बार इसके दरवाजे खोल के बंद करके जो थर्ड साउंड है वो भी काफ़ी अच्छा आया, काफ़ी अच्छा हैवी फील कराते हैं दरवाजे भी। चलो खोलते हैं बोनेट और वहाँ पे देखते हैं कि भाई कैसा आपको बिल्ड क्वालिटी के मामले में जब बोनेट उठाते हैं ना दोस्तों, तो उसमें भी थोड़ी फील आती है कि कितना हैवी दिया गया है कितना नहीं दिया गया है, और वो तो क्रैश टेस्ट के बाद पता चलता है। अभी यहाँ से उठाते हैं इसका बोनेट, तो वाकई में ही भारी है यार, हैवी बोनेट दिया गया है। और ये इंसुलेशन के लिए जो इससे के अंदर आपको साउंड ना जाए, काफ़ी अलग मटेरियल दिया गया है। मैंने बहुत सारी गाड़ियां देखी हैं इस तरह का मटेरियल नहीं होता है। और ये देखिए 1.4 टर्बो GDI engine है दोस्तों, जो कि 115 bhp की पावर जनरेट करता है। काफ़ी अच्छी पावर होगी और ये लगभग लगभग 15-16 तक का माइलेज क्लेम करती है कंपनी कि इतना माइलेज गाड़ी दे दिया करेगी। वो तो सड़कों पे आने के बाद ही जब रियल ओनर रिव्यू हम लोग करेंगे तब जाके समझ आएगा कि भाई इतना माइलेज गाड़ी निकालती है या नहीं निकालती है। बोनेट पूरा बंद नहीं हुआ है, एक बार मैं खोल के ज़ोर से बंद कर देता हूँ तब हाँ अब सेट हो गया है। तो ये था आज का हमारा इस गाड़ी का रिव्यू, और जल्द ही इस गाड़ी की टेस्ट ड्राइव करने वाले हैं, चला के देखने वाले हैं। आपके मन में कोई सवाल आता है तो वो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके बताइएगा ज़रूर।
एक वीडियो में सब कुछ कवर करना मुश्किल था, हमने चला के भी देखी, वो वीडियो भी बनाई है, अगर आप लोग कहेंगे तो वो भी अपलोड करूंगा। आप प्लीज़ बताइएगा आपके मन में क्या सवाल आता है kia seltos से जुड़ा हुआ, और वीडियो को यार लाइक ज़रूर कर दिया करो, आप लाइक नहीं करते हो, आपसे मैं हर बार रिक्वेस्ट करता हूँ please like this video. And अगर पहली बार आप इस चैनल पे आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन आता है उसको दबाना ना भूलें। इसी के साथ दोस्तों गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।